यदि आप भी Bihar board से मैट्रिक बोर्ड परीक्षा 2022 में देंगे और आप चाहते हैं कि संस्कृत में आपका 100 में 100 स्कोर हो, आपको पहले से मालूम हो कि हमारा 2022 बोर्ड परीक्षा में संस्कृत का ओरिजिनल क्वेश्चन पेपर कैसे आएगा, तो आज का ये शानदार वीडियो आप ही के लिए तैयार किया गया है। क्योंकि आज की इस वीडियो के माध्यम से हम आपको एक ऐसा सटीक रणनीति बताकर जानकारी देंगे कि जिसको यदि आप फॉलो करते हैं तो आप भी 2022 बोर्ड परीक्षा में टॉपर बन सकते हैं। संस्कृत में आप 100 में 100 स्कोर आराम से कर सकते हैं, क्योंकि आज की इस वीडियो में ऐसे ऐसे टिप्स आपको दिया जाएगा जिस टिप्स को फॉलो करके आप बिल्कुल कम मेहनत करने के बावजूद आपको संस्कृत पढ़ने भी नहीं आता होगा तब भी आप आसानी से संस्कृत में 100 में 100 स्कोर कर सकते हैं। कम मेहनत करने पर और कम पढ़ने पर संस्कृत नहीं आता होगा पढ़ने तब भी। संस्कृत विषय का यही खूबी है कि इसमें कम मेहनत करने के बावजूद भी अगर आप सटीक दिशा में सही प्रयास करते हैं तो आपको 100 में 100 अंक आराम से मिलता है। बड़ा ही स्कोरिंग सब्जेक्ट है संस्कृत। इसके बाद हम आपको एग्जाम पैटर्न की जानकारी देंगे, अर्थात कि 2022 बोर्ड परीक्षा में संस्कृत में कितना ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव आएगा, कैसे आपको नोट्स तैयार करना है, इसकी भी हम लोग चर्चा करेंगे। उसके बाद हम लोग सबसे महत्वपूर्ण रहेगा, यहाँ पे आप देख पा रहे हैं इंपॉर्टेंट टॉपिक, अर्थात कि अभी से कौन कौन महत्वपूर्ण टॉपिक है 2022 बोर्ड परीक्षा में संस्कृत का, जिसको हम पढ़ लें तो हमारा आराम से 100 में 100 क्वेश्चन, क्योंकि समझिए सभी टॉपिक मैं आज की वीडियो में आपको लिखा दूंगा, वो टॉपिक आपको नोट कर लेना है और वही टॉपिक आपको पढ़कर बिल्कुल कम टॉपिक की हम लोग चर्चा करेंगे, उतना ही आप पढ़ लेते हैं तो आपका आसानी से 100 में 100 स्कोर आएगा। इसके बाद हम लोग बात करेंगे कि संस्कृत में 100 में 100 लाने के लिए हम क्या करें, क्या हो सही तरीका, और जो भी हम लोग चर्चा करेंगे 2022 बोर्ड परीक्षा के सिलेबस के अनुरूप ही हम लोग कुछ भी चर्चा करने वाले हैं। तो फिर से मैं रिपीट कर दे रहा हूँ, ध्यान से एक एक टिप्स को फॉलो अप करते हैं तो आपको संस्कृत से कितना भी डर लगता होगा, संस्कृत नहीं समझ में आता होगा, तभी आसानी से आप अपना टारगेट 100 में 100 स्कोर कर सकते हैं संस्कृत में भी। चलिए शुरुआत करते हैं ओरिजिनल क्वेश्चन पेपर के साथ कि 2022 बोर्ड परीक्षा का संस्कृत का ओरिजिनल क्वेश्चन पेपर कैसे आएगा। तो आप लिखा हुआ देखना है कि सेकेंडरी स्कूल एग्जामिनेशन 2022 एनुअल संस्कृत, इसी हेडिंग के साथ आपको संस्कृत का क्वेश्चन पेपर मिलेगा। ये विषय कोड है, ये क्वेश्चन सेट है और यहाँ पे क्वेश्चन बुकलेट नंबर है। इसके बारे में हम लोग ज्यादा चर्चा नहीं करेंगे क्योंकि मैं पीछे आपको टॉपर बनाने के लिए, अगर आप भी 2022 बोर्ड परीक्षा में चाहते हैं कि मेहनत करके आप भी टॉपर बने, तो इस सीरीज में हमारा ये पहला वीडियो नहीं है। पीछे मैं आपको मैथ के क्वेश्चन पेपर के बारे में जानकारी चुका हूं कि कैसे आप मैथ में पढ़ के 100 में 100 ला सकते हैं। उसके बाद हम लोग साइंस में ऐसे ही चर्चा कर चुके हैं। उसके बाद हम लोग आपके SST अर्थात कि सोशल साइंस में चर्चा कर चुके हैं कि कैसे 100 में 100 स्कोर आए। तो वो अगर आप वीडियो देखेंगे तो इस पैटर्न को आप आसानी से समझ सकते हैं, इसलिए उसको रिपीट हम लोग नहीं करेंगे। अगर वो आप वीडियो नहीं देखें, अगर आप 2022 मैट्रिक बोर्ड परीक्षा में शानदार रिजल्ट लाना चाहते हैं तो सभी वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहां से आप चेक करके जरूर देखकर और सही दिशा में तैयारी करें, तो सभी वीडियो देखकर आप इसे समझ सकते हैं। चलिए हम लोग सीधे आगे बढ़ेंगे। जैसे ही इस पेपर को स्क्रॉल डाउन नीचे कीजिएगा तो इसके बाद आपको दिखाई देगा ऐसे इंस्ट्रक्शन, और इंस्ट्रक्शन संस्कृत में बड़ा कम होता है, बिल्कुल कॉमन है। मैं बोला कि वो वीडियो आप देखेंगे तो इंस्ट्रक्शन वहां पे भी सेम था, तो उसको आप आसानी से समझ सकते हैं। इसको पढ़ने के बाद जैसे ही आप आगे बढ़ेंगे और ओवरऑल बात करें, सबसे पहले देखते हैं एग्जाम पैटर्न क्या रहेगा 2022 बोर्ड परीक्षा में संस्कृत का। तो कुछ इस तरह से आपको एग्जाम पैटर्न मिलेगा। अब यहां से एक एक बात को गौर से समझिएगा और जो महत्वपूर्ण लगे उसे नोट करते जाइए, क्योंकि यहीं से आपको तरीका मिलेगा 100 में 100 लाने का, बिल्कुल कम मेहनत और हिंदी में पढ़ के। सबसे पहले 2022 बोर्ड परीक्षा में आपको मिलेगा आपका प्रश्न पत्र दो खंड में रहेगा, एक खंड अ और खंड ब। खंड अ रहेगा आपका ऑब्जेक्टिव टाइप प्रश्न, अर्थात कि वस्तुनिष्ठ प्रश्न, जो आपसे 100 पूछा जाएगा, जिसमें से मात्र आपको 50 का जवाब देना है, एक एक मार्क्स का रहेगा। इसमें आपको इसके लिए आपको 50 अंक मिलेगा। ये बड़ा आसान होता है, कैसे हम पढ़े, क्या क्या पढ़ ले, कौन कौन टॉपिक पढ़ने की 50 में 50 आए, अभी आगे मैं आपको बता रहा हूं। अभी पहले पैटर्न को ध्यान से समझिएगा। उसके बाद ऑब्जेक्टिव सॉल्व करने के बाद आप आगे बढ़ेंगे जैसे ही, तब मिलेगा आपको खंड ब, अर्थात कि विषयनिष्ठ प्रश्न, सब्जेक्टिव प्रश्न। उसमें आपको सबसे पठित गद्यांश, इसमें आपसे एक प्रश्न पूछा जाएगा, लेकिन यहां पे आप ध्यान से समझिए, एक प्रश्न में आपको दिया रहेगा अ और ब, इस तरह दो टाइप का प्रश्न रहेगा। और अ में दो गद्यांश, अपठित गद्यांश आप समझ रहे हैं कि ऐसे एक गद्यांश दे देगा, यहाँ पे कुछ लिखा रहेगा संस्कृत में और नीचे उसका प्रश्न रहेगा, उसे आपको उसका उत्तर इसमें से खोज खोज कर बनाना होता है। तो एक में दो प्रश्न रहेंगे, भले क्वेश्चन नंबर 1 रहेगा, लेकिन यहाँ पे आपको 2022 बोर्ड परीक्षा में एक रहेगा अ, एक रहेगा ब। अ में आपको दो प्रश्न, दो गद्यांश दिए रहेंगे, जिसमें से कोई एक आपको बना देना है। तरह ब में दो गद्यांश रहेगा, उसमें से कोई आपको एक बना देना है दो में से, तो एक एक और दो टोटल आपको बनाना है। अर्थात कि ओवरऑल बात करें तो अपठित गद्यांश 4 पूछा जाएगा, जिसमें से दो का आपको जवाब देना रहता है। एक पहला जो अपठित गद्यांश आप बनाएंगे उसमें 7 अंक मिलता है और दूसरे में 6 अंक, अर्थात कि ये आपका 13 अंक का पूछा जाएगा 2022 बोर्ड परीक्षा में। इसको सॉल्व करने के बाद आप आगे बढ़ेंगे तो दूसरा नंबर प्रश्न आपसे पूछा जाएगा संस्कृत पत्र लेखनम। ये आपका सेक्शन होता है टोटल 8 अंक का, और संस्कृत पत्र लेखनम में आपसे 4 प्रश्न, भले ही एक प्रश्न यहाँ पे दिया गया लेकिन एक में आपका रहेगा 1 2 3 4 ऐसे रोमन में ऑप्शन रहेगा, इसमें 4 प्रश्न पूछा जाएगा, जिसमें से आपको 2 पत्र लिखना होता है संस्कृत में। एक पत्र के लिए 4 अंक, अर्थात कि 2 के लिए आपको 8 अंक मिलेंगे। इसको सॉल्व करने के बाद तीसरा सेक्शन आपको मिलेगा संस्कृत अनुच्छेद लेखनम, जो 13 अंक का ये भी होता है, और इसमें सबसे पहले आपको 2 प्रश्न मिलेगा। एक प्रश्न में 5 विकल्प दिया जाएगा, जिसमें से किसी पे अनुच्छेद अर्थात कि संस्कृत में लेख लिखना पड़ेगा, जैसे वर्षा ऋतु, हिमालय, दिवाली पर। बाद दूसरा जो प्रश्न रहेगा वो रहेगा अनुवाद का, संस्कृत में अनुवाद ट्रांसलेशन आप समझ पा रहे होंगे। उसमें आपसे पूछा जाएगा 12 प्रश्न और 12 में से 6 का अनुवाद आपको कर देना है, और इसके लिए आपको अनुच्छेद लेखन के लिए 7 और अनुवाद के लिए 6, 13 अंक मिलेंगे। ये भी एक ही सेक्शन में दोनों प्रश्न रहता है। उसके बाद आगे इसको भी सॉल्व करने के बाद आप बढ़ेंगे तो मिलेगा शॉर्ट आंसर टाइप, अर्थात कि लघु उत्तरीय प्रश्न, जो 16 अंक का रहेगा और इसमें टोटल 16 प्रश्न पूछे जाएंगे जो आपके पाठ्य पुस्तक से रहेगा, और इसमें से 8 का जवाब आपको देना होगा। 8 गुने 2 16 अंक का ये सेक्शन रहेगा, अर्थात कि टोटल इसको आप जोड़ेंगे तो आपसे 100 अंक का एक संस्कृत का प्रश्न पत्र रहेगा और टोटल 105 प्रश्न आपसे पूछे जाएंगे ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव मिलाकर। चलिए, ये तो हुआ क्वेश्चन पैटर्न, आप समझ लिए होंगे कि इसी पैटर्न पे प्रश्न आएगा। अब मूल प्रश्न ये है या कि आप पढ़ने की ये सभी हमारा आसानी से तैयार हो जाए। अगर हमको संस्कृत पढ़ने नहीं आता है तभी हम 100 में 100 स्कोर कर सकें, तो इसके लिए यहाँ पे ध्यान से समझिए। हम लोग बात करेंगे कि संस्कृत व्याकरण, क्योंकि आप जानते हैं कि संस्कृत में दो तरह से, एक पाठ्य पुस्तक से प्रश्न आएगा और एक व्याकरण से। तो सबसे पहले संस्कृत व्याकरण के महत्वपूर्ण टॉपिक कौन कौन पढ़े 2022 बोर्ड परीक्षा के लिए। एक नंबर पे आपको पढ़ना है समास। समास पे आपको कमांड रखना है क्योंकि समास से खूब प्रश्न पूछे जाते हैं। उसके बाद आपको पढ़ना है 2 नंबर टॉपिक पे संधि। संधि पे आपको कमांड होना चाहिए, संधि और संधि विच्छेद दोनों पे। उसके बाद आपको तीसरा नंबर टॉपिक है विभक्ति पे आपको कमांड रखना है। उसके बाद आपको धातु रूप विभक्ति के बाद पढ़ना है और उसके बाद प्रत्यय और उपसर्ग चैप्टर पे भी आपको कमांड रखना है। अंतिम छठा नंबर जो टॉपिक है वो है कारक सूत्र। ये मात्र 6 व्याकरण के टॉपिक आप पढ़कर जाते हैं तो आपका आराम से व्याकरण के सभी प्रश्न आपसे सॉल्व हो जाएंगे। और इसमें भी एक सीक्रेट है, उसकी भी आगे हम लोग चर्चा करेंगे। यहाँ पे एक बात और गौर से समझिए, इसको पढ़ने के बाद आपको क्या करना है कि अपने पाठ्य पुस्तक के प्रश्न को समझ कर रखना है। जो पाठ्य पुस्तक अर्थात कि जो आपका संस्कृत का पुस्तक आता है, फर्स्ट संस्कृत और सेकंड संस्कृत, उसको पढ़ के रखना है। अब सवाल है कि संस्कृत नहीं पढ़ने आता है तो कैसे पढ़े, तो उसको अनुवाद करके जो गाइड से, गेस से, पासपोर्ट से, कहीं से मदद लेकर आप पढ़ सकते हैं। हिंदी में ही ज्यादातर प्रश्न पूछे जाते हैं। ओवरऑल आप टॉपिक समझोगे कि व्याकरण से आपको बस यही 6 टॉपिक पर यदि आपका कमांड है तो आसानी से व्याकरण के आप सभी प्रश्न को सॉल्व कर सकते हैं। अब मूल प्रश्न ये है कि कैसे पढ़ें कि ऑब्जेक्टिव में हमारा 100 में 100 अंक आ जाए। तो आपने देखा कि ऑब्जेक्टिव में कितना प्रश्न पूछा जाता था, 100, जिसमें से पीछे हम लोग चर्चा किए हैं कि 50 का आपको जवाब देना है। अब यहाँ पे ध्यान से देखिए, 100 जो ये पूछा जाता है, इसमें अगर पिछले साल के आंकड़ा के आधार पे मैं आपको बताऊं तो दोनों पेपर के ओवरऑल औसत की बात करें तो 40 से 45 प्रश्न, ध्यान से पूछ समझिएगा, 40 से 45 प्रश्न तो सीधे आपके पाठ्य पुस्तक से पूछ लिए जाते हैं, और वो भी बिल्कुल हिंदी में कि आलस कथा पाठ को किसने लिखा है, आलसियों के घर में आग किसने लगाए, मैत्री कौन थी, ऐसे ऐसे प्रश्न आपसे पूछा जाता है। साथ कि आपको सिर्फ बुक को अगर हिंदी में समझ कर आप रखें तो सोचिए 40 से 45 प्रश्न तो ऑब्जेक्टिव में यहीं से आ जाएंगे। अगर व्याकरण पे आपको कमांड नहीं है, थोड़ा सा आप समास संधि जानते हैं हिंदी में, क्योंकि सोचिए लंबोदर कौन सा समास है, सहायक का संधि विच्छेद क्या होगा, किस समास का प्रथम पद संख्यावाचक होता है, अर्थात कि हिंदी में सभी प्रश्न आते हैं। खासियत यही है संस्कृत में, इसलिए मैं बोला कि हिंदी में भी पढ़ के आप अच्छा स्कोर कर सकते हैं, क्योंकि सोचिए जो ऑब्जेक्टिव प्रश्न 100 पूछा जाएगा वो सभी हिंदी में रहेंगे, जिसमें से 50 बनाना है। और अगर आपको व्याकरण थोड़ा भी नहीं आता है तब भी तो 40 से 45 प्रश्न तो बुक से ही रह जाएंगे। बुक में आप जानते हैं कितना अच्छा अच्छा कहानी है, उसको आप अच्छा से समझ कर रखें तो 40 से 45 तो आप यही सही कर देंगे। और संधि थोड़ा सा हिंदी में आप जानते हैं, समास भी जानते हैं, तो 5-6 प्रश्न तो से अधिक प्रश्न यहीं से पूछ जाते हैं, तो 5 आप उसमें से बना दिए तो 50 से 50 तो आपका आराम से हो गया वस्तुनिष्ठ प्रश्न। उम्मीद करता हूं आप समझे होंगे। वो वस्तुनिष्ठ प्रश्न के लिए आपको एक ही काम करना है कि पाठ्य पुस्तक को आपका जो बुक है उसको हिंदी रूपांतरण में बार बार अभी समय है पढ़ कर रखना है, क्योंकि यहीं से तमाम प्रश्न आपको मिल जाएंगे। ऑब्जेक्टिव के लिए तो आप समझ चुके हैं। अब सवाल है कि ठीक है, ऑब्जेक्टिव में तो हम पाठ्य पुस्तक को पढ़ लेंगे और हमारा आराम से 40 से 45 और 4-5 तो हिंदी में ही प्रश्न आएंगे, व्याकरण को उसको हम लोग सॉल्व कर लेंगे। और सब प्रश्न के लिए हम क्या करें, और सब प्रश्न के लिए यहाँ पे ध्यान से समझ लीजिए। इसका तो आपको डाटा क्लियर हो गया कि 100 में आपको कैसे लाना है 50। अगर आपको व्याकरण पढ़ना है तो जो जो 6 टॉपिक में बताया उसको आप पढ़ते हैं तो आसानी से इसमें आपको 50 में 50 अंक मिल जाएगा, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। पठित गद्यांश जो मैंने बताया कि 2 आपको सॉल्व करना होता है 13 अंक का, ये भी बड़ा आसान होता है क्योंकि एक पैसेज टाइप का प्रश्न आएगा, इसमें से खोज कर बनाना, लेकिन तरीका आपको सीखना है तो मैं आपको पहले ही सिखा चुका हूं। इसी चैनल के प्लेलिस्ट आप समझते होंगे, प्लेलिस्ट में जाइएगा या वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चेक कीजिएगा, मैं लिंक दे दूंगा, यहाँ पे आपको मिल जाएगा कि अपठित गद्यांश को कैसे हम सॉल्व करें कि हमको 13 में 13 अंक आ जाए। वो वीडियो आप देखकर अभी से सीख करके, और अभी तो पर्याप्त समय आप 2-4 गद्यांश अपने से सॉल्व कर लेते हैं तो ये 13 में 13 आपका फिक्स हो गया। संस्कृत पत्र लेखन पे हम लोग जल्दी क्लास लाएंगे, इसमें सिर्फ आपको फॉर्मेट समझ के रखना होता है। अंकन के लिए कैसे पत्र लिखेंगे, अपने छोटे भाई के पास, बहन के पास कैसे पत्र लिखेंगे, वो फॉर्मेट अगर आप समझ के रखते हैं तो आराम से 8 में 8 इसका भी आपको अभी से आप तैयार करते हैं, सिर का फॉर्मेट याद है तो 8 में 8 अंक आपको मिल जाएगा। इसके बाद संस्कृत अनुच्छेद लेखन की बात करें तो इसमें तो कोई झंझट नहीं, हर साल हम लोग जब परीक्षा नजदीक रहता है तो पिछले साल भी 5 ही हम लोग गेस किए थे और 5 में से एक आ ही जाता है, जैसे कि वर्षा ऋतु, हिमालय, दिवाली, ये सब हर साल पूछे जाते हैं। तो वो आपको अगर आता है तो लिख सकते हैं, नहीं आता है तो उसको याद कर जाते हैं, क्योंकि 7 लाइन में लिखना रहता है तो 7 वाक्य आराम से आप रट सकते हैं, तो ये 7 अंक फिक्स हो जाएगा। अनुवाद आपको हटा दे, अनुवाद नहीं आता है तभी कोई चिंता की बात नहीं, अगर 6 आप बनाते हैं तो 2 अंक तो मिल ही जाएगा, तो टोटल इसमें 9 अंक आपको मिल सकता है। और यहाँ पे जो लघु उत्तरीय प्रश्न रखता है आपके बुक से, इसमें तो बड़ा ही आसान आसान प्रश्न है। अगर आप, मैंने बताया जो ऑब्जेक्टिव के लिए आप बुक पढ़ेंगे हिंदी में, उसको अगर अच्छा से आप पढ़ें तो लघु उत्तरीय प्रश्न में भी आपको अच्छा अंक मिल जाएगा, क्योंकि यहाँ पे भी वैसे ही आता है कि शैशव संस्कार कौन है, संस्कार कितने हैं, नरक के कौन कौन द्वार हैं, तो उसको अगर आप ऑब्जेक्टिव भी तैयारी हो गया बुक को पढ़ते हैं हिंदी में तो, और ये भी हिंदी में ही लिखना होता है। संस्कृत में बस यही प्रश्न आपको लिखने को मिलेंगे, बाकी ये वाला 50 अंक और यहाँ पे जो 16 अंक है तो हिंदी में आपको लिखना है, इसका संस्कृत में जवाब नहीं देना होता है, हिंदी में देना होता है, तो ये 16 तो आपको फिक्स हो जाएगा। ओवरऑल देखा जाए आपको हिंदी में सिर्फ आप तैयार करते हैं, जैसा टिप्स बताया गया उसको फॉलो करते हैं तो आपका 96 तो ऐसे ही आ गया। तो सोचिए अगर आप अच्छा से पढ़ते हैं जो मैंने बता रहा हूं उसको समझ समझ कर, और इस वीडियो को नहीं समझ में आएगा तो फिर से देख कर पढ़ते हैं, और जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जिस वीडियो का लिंक मिलेगा अभी पर्याप्त समय उसको देख देख कर सीखते हैं तो आसानी से सिर्फ हिंदी में आपको 96 नंबर हिंदी में पढ़कर लिखकर आप ला सकते हैं। और अगर आप डिटेल में पढ़ना चाहते हैं तो अभी पर्याप्त समय है, तो व्याकरण के ये 6 टॉपिक पे विशेष आप ध्यान देकर पढ़ सकते हैं। अब सवाल है कि ये व्याकरण के टॉपिक और पाठ्य पुस्तक के लिए बुक से पढ़े, तो यहाँ पे मैं आपको सभी जानकारी आज के वीडियो में दे रहा हूं, तो बुक लिस्ट भी देख लीजिए। संस्कृत का पुस्तक आपको ऐसे मिलता है पीयूषम, ये आपका पार्ट 1 है और इसका एक सेकेंड संस्कृत भी पतला सा आता है। इस दोनों बुक को आपको हिंदी में पढ़ जाना है। उसके अलावा आपको संस्कृत व्याकरण पढ़ना है, तो यही व्याकरण नहीं है तो मैं आपको समझाने के लिए सिर्फ लगाया हूं। देखिए संस्कृत व्याकरण या हिंदी व्याकरण कोई भी छपाता है वो किसी क्लास का नहीं होता है, इसलिए मैं यहाँ पे सजेस्ट करूंगा यदि आप कोई भी गेस या गाइड रखे होंगे तो उस गेस गाइड में क्या होता है कि गाइड में खासकर गेस तो बड़ा पतला होता है, लेकिन गाइड में आपको जो संस्कृत व्याकरण मिलेगा ओरिजिनल टॉपिक रहेगा 10th class का। तो गाइड से टॉपिक पढ़ें, क्योंकि व्याकरण में तो सभी क्लास के लिए रहता है तो उसमें आपको ज्यादा भटका होगा, लेकिन गाइड में जो टॉपिक मिलेगा वही 10th का व्याकरण का खंड कवर करें। और उससे भी ज्यादा जरूरी है कि जो आप बुक पढ़ेंगे इस बुक में जो देखिएगा प्रत्येक बुक अगर आप देखे होंगे तो एक चैप्टर जैसे मंगलम आप पढ़ें तो मंगलम के बाद से प्रश्न मिलेगा, उसी अभ्यास में प्रत्यय, उपसर्ग, समास, संधि, तो वही प्रश्न पूछा जाता है जो आपके बुक में व्याकरण खंड है उसी को। तो इसका फॉलो नहीं करते, सिर्फ इसी का व्याकरण खंड बनाते हैं, तभी आपका आसानी से तैयार हो जाएगा। जैसे आप पाटलिपुत्र वैभवम पढ़े तो उसके बाद भी उससे प्रश्न रहेगा और उसके अलावा व्याकरण खंड से, समास से, संधि से, प्रत्यय से, कारक से प्रश्न पूछे जाएंगे। तो बुक के ही व्याकरण पे आपको ज्यादा ध्यान देना है। और कोई भी आप चैप्टर पढ़े, कोई भी टॉपिक पढ़े, तो ये तो सबसे अच्छा तरीका होता है। अगर आपको टॉपर बनाए तो क्वेश्चन बैंक लेकर आप जरूर पढ़े। क्वेश्चन बैंक में पीछे क्लास अवेलेबल है, आप नहीं देखे होंगे तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा कि कैसे क्वेश्चन बैंक का आपको तैयारी करना है। इसके अलावा मॉडल पेपर जो 2022 बोर्ड परीक्षा के लिए ऑफिशियल Bihar board लॉन्च करेगा या नहीं लॉन्च करता है, तो जो 2021 वाला मॉडल पेपर आया है उसको भी आप फॉलो कर सकते हैं। लेकिन बिहार बोर्ड का जो ओरिजिनल है किसी भी प्राइवेट मॉडल पेपर पे आपको भरोसा नहीं करना है। तो आज के वीडियो में जो तरीका बताया गया है, तरीका को यदि आप फॉलो करते हैं, जो जो बुक बताया गया उसको आप पढ़ते हैं तो आसानी से आप 100 में 100 स्कोर कर सकते हैं संस्कृत में। तो इस शानदार वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा, साथ ही साथ नीचे कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि हम लोग आपके सभी विषय के क्लास 10th के 2022 बोर्ड परीक्षा के लिए ऐसे ही चर्चा कर चुके हैं। अब एकमात्र और शेष है आपका हिंदी और दूसरा नंबर शेष है इंग्लिश, उसके बारे में भी आप जानकारी चाहते हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। साथ ही साथ इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, जैसा आपका कमेंट आएगा उस वीडियो में हम लोग चर्चा करेंगे। तब तक के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।